नहीं हो रहा जीवन की परेशानियों का समाधान, तो एक बार जरूर करें लाल किताब के ये उपाय। वैदिक jyotish शास्त्र के मौलिक सिद्धांतों पर आधारित लाल किताब में बताए गए उपाय आपके लिए मददगार साबित हो सकते हैं। ऐसे में यदि आपके जीवन में कोई न कोई समस्या बनी रहती है तो इससे निजात पाने के लिए भी आप लाल किताब में बताए गए उपायों का सहारा ले सकते हैं। चलिए जानते हैं कुछ ऐसे ही उपाय। आर्थिक संकट होंगे दूर। लाल किताब में बताए गए totke के अनुसार रोजाना गाय, कौवे, पक्षियों, चींटियों, कुत्ते और मछलियों के लिए भोजन का प्रबंध करना चाहिए। इस उपाय को करने से धन की समस्या के साथ साथ पितृदोष से भी मुक्ति मिल सकती है। वहीं अगर आप घर की उत्तर या उत्तर पूर्व दिशा में एक्वेरियम रखते हैं तो इससे आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार हो सकता है। शनिवार को करें ये काम। यदि कोई व्यक्ति शनि देव के दिन यानी शनिवार को जूते दान करता है तो इससे उसके भाग्य में वृद्धि होती है। ऐसा करने से शनि देव प्रसन्न होते हैं और जातक के कामकाज में आ रही बाधा दूर होती है। इसके साथ ही शनिवार के दिन काले कुत्ते को रोटी खिलाना भी लाभदायक माना जाता है। समस्याओं से मिलेगा छुटकारा। यदि आपके जीवन में कोई ना कोई समस्या बनी रहती है तो इसके लिए लाल किताब में बताया गया ये उपाय कर सकते हैं। इसके लिए एक तांबे के लोटे में जल भरकर उसमें चंदन मिलाएं। अब रात को सोते समय इस लोटे को अपने सिरहाने पर रख ले। उसके बाद सुबह होते ही इस जल को तुलसी के पौधे में अर्पित कर दें। इस उपाय को लगातार करने से आपके जीवन की कई समस्याओं से छुटकारा मिल सकता है। आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद मित्रों।